नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे की चेरिकोफ सिरप का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, चेरिकोफ सिरप को कैसे लेना चाहिए, और चेरिकोफ सिरप की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे की चेरिकोफ सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, चेरिकोफ सिरप का उप्योग सूखी खांसी को ठीक करने के लिए और गले में खराश को ठीक करने के लिए किया जाता है, इसके अलावा चेरिकोफ सिरप सामान्य जुखाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से भी राहत दिलाती है एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और नाक बंध होना आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए भी चेरिकोफ सिरप का उप्योग किया जाता है. साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में चेरिकोफ सिरप की वज़ा से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में चेरिकोफ सिरप की वज़ा से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे चेरिकोफ सिरप की वज़र से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की चेरिकोफ सिरप को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. चेरिकोफ सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तौर पर दो साल से लेकर छे साल के बच्चों को डॉक्टर 2.5 मिलिलीटर चेरिकोफ सिरप को दिन में दो बार देने की सला दे सकते हैं। चेरिकोफ सिरप की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको चेरिकोफ सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि चेरिकोफ सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। चेरिकोफ सिरप के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। और चेरिकोफ सिरप को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए। और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशक्ता होती है, क्योंकि चेरिकोफ सिरप को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींड आ सकती है, चेरिकोफ सिरप का उपयोग केवल सूखी खासी होने पर किया जाता ह इसलिए बलगम वाली खासी होने पर चेरिकोफ सिरप को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को चेरिकोफ सिरप या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है, तो ऐसे व्यक्तियों को चेरिकोफ सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए। और ऐसे व्यक्तियों को इसक चेरिकोफ सिरप का सेवन करना सुरक्षित है। वैसे चेरिकोफ सिरप मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है। लेकिन इसकी वज़ा से दूद पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका चेरिकोफ सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।